हाय गाइस, मेरा नाम diptanu, आप सब देख रहे हो आप ही के चैनल diptanushil को। दोस्तों अभी एक नया इशू आया है monetisation policy violation को लेके। इससे पहले भी मैंने monetisation policy violation पे काफी सारे वीडियो बनाया, मगर उन वीडियो पे जो flagged for behaviour का इशू आया था उसके वजह से पेज जो है रेड हो गया था, अगर आप लोगों को याद हो। मगर आज का जो ये टॉपिक है ये थोड़ा नया है, ऐसा इशू अभी अभी आना ज़्यादा क्रिएटर को शुरू हुआ है, तो मुझे लगा ये टॉपिक पे वीडियो बनाना बहुत ज़रूरी है। मैंने पहले दफ़ा बात किया था तब तो रेड हो गया था, मगर इस दफ़ा आप देख सकते हो येलो बन के बैठा है। monetisation issues जो है वो आया हुआ है, मगर वो येलो है। पहले रेड फ्लैग हो गया था, जैसे ही फ्लैग फॉर बिहेवियर का इशू आता था पेज हो जाता था, फ्लैग रेड हो जाता था और मोनेटाइजेशन सारे बंद हो जाते थे। मगर इस बार जो इशू आया हुआ है monetisation policy violation के नाम से ही पेज पे आया हुआ है, जिसके वजह से पेज एट रिस्क हो गया है मोनेटाइजेशन। यहाँ पे आप देख सकते हो you are able to earn money, इसका मतलब है आपका पैसा कमाने का जो टूल से मोनेटाइजेशन है वो बंद नहीं हुआ है, रद्द नहीं हुआ है, रेस्ट्रिक्ट नहीं हुआ, वो सिर्फ रिस्क पे है, मगर मोनेटाइजेशन चालू है, अर्निंग भी चालू, इसीलिए ये कहा गया है। और आप देख सकते हो अगर राइट हैंड साइड पे देखोगे सारे टूल के बाजू में यहाँ पे एक एक्सक्लेमेटरी साइन बना हुआ है येलो मार्क का, ये एट रिस्क का है, ये रेड नहीं हुआ है। इसका मतलब सारे टूल अभी भी एलिजिबल है मोनेटाइजेशन के लिए और सारे टूल से अभी भी पैसा अर्न किया जा सकता है या फिर हो रहा है, सिर्फ अलर्ट है, रेड फ्लैग नहीं हुआ है। अब बात यह है, ये तो सबसे खतरनाक वायलेशन है, जितने भी पॉलिसी वायलेशन पेज पे आते हैं आज तक सबसे खतरनाक वायलेशन है monetisation policy violation, जब वो फ्लैग बिहेवियर के वजह से Facebook पे आता है। मगर इस पेज के क्रिएटर ने ऐसा क्या किया जिसके वजह से ये इश्यू आया है, ये समझना, ये फाइंड आउट करना आज के इस पेज हेल्थ चेकअप का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होगा, ताकि अगर आपके पेज पे ऐसा इशू आए तो आप भी उसको ठीक कर पाओ और जिन लोगों को ने अभी तक ऐसा इशू फेस नहीं किया उन लोगों को भी पता चले कि ये ऐसा इशू आता किस वजह से है, ताकि वो लोग अपने पेज पे वो इशू ना आए उसके लिए एलिजिबल रहे, ताकि ये ऐसा इशू ही ना आए। इसके लिए सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ, ये बहुत ही एक अच्छा खासा पेज है। यहाँ पे आप देख सकते हो एक लाख से भी ज़्यादा का फॉलोअर वाला पेज है, ओरिजिनल कंटेंट क्रिएटर है, फूड कैटेगरी का रिव्यू वीडियो डालते हैं। अब इस पेज पे ये इशू आया हुआ है, क्रिएटर को कुछ आता पता नहीं, समझ नहीं क्यों आया है, अचानक से ऐसा क्यों हो गया। आप लोगों के साथ ऐसा हुआ कि नहीं हुआ जरूर comment सेक्शन में comment करके बताना। अभी मोनेटाइजेशन टूल्स पे जाके देखेंगे तो आप देख सकते हो at risk of restriction, यानी कि खतरे में है इन स्ट्रीम एड, मगर मोनेटाइजेशन बंद नहीं हुआ है, इसीलिए येलो है। वैसे ही at risk of restriction star है, you are at risk of losing ability to earn money, performance का भी सेम हाल है, इवन रील्स ओवरले एड का भी सेम ही है, आप देख सकते हो। कारण वही है monetisation policy violation. मगर आज से कुछ दिन पहले ये इशू आता था तो पेज रेड फ्लैग हो जाता था, मगर अब येलो दे रहा है। तो यहाँ पे मैं तो कहूँगा येलो दे रहा है तो अच्छा है, एटलीस्ट मोनेटाइजेशन तो बंद नहीं हो रहा है, क्योंकि monetisation policy violation आता है, फ्लैग हो जाता है, अर्निंग तो बंद होता ही होता है, उसके साथ जो अमाउंट आपने अर्न कर लिया वो अगर सौ डॉलर से भी ज़्यादा हो जाए तब भी आपका पेमेंट रिलीज नहीं करता है अनटिल एंड अनलेस वो फ्लैग बिहेवियर हट ना जाए पूरी तरीके से आपके पेज। अब ये इशू यहाँ पे आया हुआ है, पेज पे मोनेटाइजेशन अभी भी रिस्क पे है, चालू है, तो पैसा भी आता रहेगा जब तक ये येलो रहेगा। अगर रेड हो गया तब पैसा आना बंद होगा और अर्निंग भी बंद होगा, और अगर येलो रहा तो पेमेंट भी मिलेगा और अर्निंग भी चालू रहेगा। अब सबसे मेन इंपॉर्टेंट बात है, ये इशू इस पेज पे आया क्यों है? तो मैंने थोड़ा सा इस पेज के कंटेंट को जाके चेक किया, क्योंकि यहाँ पे आप अगर गौर से देखोगे तो मोनेटाइजेशन इशू पे यहाँ पे लिखा हुआ है पार्टनर मोनेटाइजेशन पॉलिसी का उल्लंघन हुआ। तो मैंने ढूंढ ढूंढ के निकाला कि पार्टनर मोनेटाइजेशन पॉलिसी अपने आप में बहुत बड़ा पॉलिसी है। यहाँ पे बहुत सारे रूल्स नियम होते हैं Facebook का, जिसके बारे में ऑलरेडी मैंने जिक्र करके रखा है सेवरल अदर वीडियोस पे, अगर आप मेरे चैनल को फॉलो करते हो पहले से। अगर नहीं करते हो अभी भी टाइम है, सब्सक्राइब कर लो और चैनल पे जाओ, सारे पुराने वीडियो उठा के देखो, नॉलेज इकट्ठा करो, तो फिर आपको समझ में आएगा पार्टनर मोनेटाइजेशन पॉलिसी के अंदर कौन सा कौन सा Facebook का पॉलिसी रूल्स गाइडलाइन आता है। अब इसको लेके मैं डिस्कस नहीं करूंगा, मगर यहाँ पे मैंने जब पार्टनर मोनेटाइजेशन पॉलिसी को ओपन किया है monetisation policy violation को मद्देनजर रखते हुए, तो मुझे एक चीज पे अटका है, पार्टनर मोनेटाइजेशन के एंगेजमेंट बेट पे मैं अटका हुआ हूँ। क्यों? क्योंकि इस पेज पे ऐसा कुछ किया गया है जो एंगेजमेंट बेट, तो यहाँ पे आप देख सकते हो एंगेजमेंट बेट का पॉलिसी मैं निकाला हूँ, कंटेंट मोनेटाइजेशन पॉलिसी के अंदर आता है, जो कि पार्टनर मोनेटाइजेशन पॉलिसी का ही एक पार्ट है। यहाँ पे लिखा गया है content that incentivizes people to click a link और response to a post through like, comment और शेयर। अगर कोई लोग को आप आपके कंटेंट के द्वारा कोई लिंक पे क्लिक करवा के लाइक, comment, शेयर करवाने की कोशिश करते हो, ये दरअसल एंगेजमेंट बेट होता है। उस कारण से भी monetisation policy violation आ सकता है, ये एक कारण हो सकता है। और ये पॉलिसी मैंने इसलिए पकड़ा है क्योंकि इस पेज पे मुझे ऐसा चीज़ मिला है। अब कौन सा ऐसा चीज़ है वो पहले दिखाता हूँ आप, इसके लिए थोड़ा नीचे जाना पड़ेगा। मैंने एक एक करके कंटेंट छान मारा और रिसेंट कंटेंट देखा, क्योंकि ये इशू भी इस पेज पे रिसेंट आया हुआ है। तो अगर आपके पेज पे आता है तो आप भी जिस टाइम से आया है उस टाइम से लेके नब्बे दिन का कंटेंट चेक कर लेना एक दफा। तो अब मैं जैसे ही थोड़ा नीचे आया तो मुझे वो चीज़ एंगेजमेंट बेट का मिल गया है, जो कि हो सकता है एक कारण हो ये वाला पॉलिसी वायलेशन आने। तो इसके लिए मैं थोड़ा नीचे और जाऊंगा ताकि आप लोगों को दिखा पाऊँ। ये इसलिए मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ, समझा रहा हूँ, ताकि आप लोग ये मिस्टेक ना करो। जिन्होंने अभी तक नहीं किया है वो रिपीट ना करो, और जिन्होंने किया है वो उसको सुधार करो, क्योंकि सुधार करोगे तो हो सकता है आगे चल के वो इशू ठीक हो जाए। तो मैं यहाँ पे आगे आप देख सकते हो फाइव डेज एगो एक पोस्ट किया गया है जिसपे यहाँ पे डिस्क्रिप्शन पे लिखा गया है फॉलो मी ऑन Instagram, और फिर Instagram का लिंक दिया गया है। और एज पर जो पॉलिसी होता है उस पर एंगेजमेंट बेट में आता है कि पीपल को लिंक क्लिक कराने के लिए, लाइक कराने के लिए, comment शेयर करवाने के लिए अगर आप मजबूर करते हो तो वो एंगेजमेंट बेट है और उसके मद्देनज़र रखते हुए आपको monetisation policy violation आ सकता है। तो यहाँ पे ये एक कारण हो सकता है इस पेज पे ये वाला इशू आने का, monetisation policy violation, flag for behaviour आने का एक कारण ये हो सकता है। यहाँ पे दूध का दूध पानी का पानी करके दिखा रहा हूँ और ये सिर्फ एक पोस्ट किया है, ऐसा नहीं, इससे पहले भी अगर पोस्ट देखूंगा तो ये सिमिलर काइंड ऑफ थिंग यहाँ पे डाला गया। तो ये दरअसल एंगेजमेंट बेट है, ऐसा आपको नहीं करना है। फॉलो मी ऑन Instagram और फिर लिंक ऐसा नहीं डालना है। इसीलिए मैं मना करता हूँ सबको, follow, like, comment, share, tag, ये वर्ड ना तो बोलना है ना तो लिखना है। तो यहाँ पे लिखा भी है और साथ में एंगेजमेंट बेट करके लिंक भी दिया हुआ है जो कि नहीं देना। तीन पोस्ट ऐसा मैंने देखा कि यहाँ पे किया गया है और रिपीटेडली जब मिस्टेक होता है तब Facebook फ्लैग करता है, एक मिस्टेक इग्नोर करता है, शेडो कर देता है, मगर जब बार बार लगातार होता है वही मिस्टेक तब Facebook पकड़ के इशू दे देता है। अभी तो ये पेज लकी है कि इस पेज पे फ्लैग बिहेवियर आने के बाद भी रेड फ्लैग नहीं किया है, येलो फ्लैग किया है, जिसके वजह से मोनेटाइजेशन भी चालू है, अर्निंग भी चालू। तो यहाँ पे मैंने और भी कंटेंट देखा, अभी तो फिलहाल बाकी कंटेंटों में मैं उतना जाके कुछ एंगेजमेंट बेट मिला नहीं, मगर ये जो फूड वाले कैटेगरी पेजेस है उनमें अभी फ्लैग बिहेवियर का इशू बहुत ज़्यादा आ रहा है। एक एक पेजों का एक एक कारण होता है, मगर ओवरऑल आप लोगों को जानना as a food category page और अदर कैटेगरी बहुत ज़रूरी है, तो वो भी मैं बता दूंगा। बाकी और क्या कारण हो सकता है, किस वजह से आता है। सिमिलर फोटो या सेम फोटो, सेम फोटो बार बार अपलोड करना जो कि कर रहे हैं। देखो ये फोटो, ये फोटो, ये फोटो, ये तीनों फोटो सेम फोटो है, तो ऐसे भी आपको मल्टीपल सेम फोटो अपलोड ही नहीं करना, वो भी करोगे तो भी फ्लैग बिहेवियर का इशू हो सकता है। Multiple uploading of same picture नहीं करना है। अब तीन दफा एक ही पिक्चर अपलोड किया गया। अभी ये भी देखा गया है बहुत सारे लोग फोटो डाल देते हैं, कैप्शन नहीं डालते। अब कैप्शन में क्या बोल रहा हूँ आपको एक लाइव एग्जांपल ही दिखाता हूँ ताकि आपको पता चले। वो भी फ्लैग बिहेवियर का एक कारण हो सकता है। ऐसे तो सेम फोटो तीन बार नहीं डालना है। फिर मैं दिखाता हूँ दूसरा मिस्टेक, ये एक फोटो डाला गया है, यहाँ पे कोई कैप्शन नहीं है, टाइटल नहीं है, तो वो इमेज ही हो, टैक्सी हो, लाइव ही हो या वीडियो ही, हमेशा हर कंटेंट पे टाइटल होना चाहिए। तो बिना टाइटल के कोई कंटेंट नहीं डालना है, वो भी पॉलिसी के अगेंस्ट है। लाइव कर रहे हो, लाइव पे कैप्शन नहीं डाले हो, टाइटल नहीं डाले हो, वो भी एक फ्लैग बिहेवियर है, वो भी नहीं करना है। ये भी इस पेज पे किया गया है जो कि इस पेज के ओनर को देख के ठीक करना है। कभी-कभी देखा जा रहा है बहुत सारे लोग जब मल्टीपल फोटोज डाल रहे हैं बोनस अर्निंग के लिए, तो सेम टाइटल, जैसे शूटिंग टाइम लिखा हुआ है ना, सेम टाइटल बार बार डाल रहा है और फोटो डालते जा रहा है, या फोटो पे भी सेम टाइटल, वीडियो पे भी सेम, वो भी नहीं करना। Same title same title again and again, वो स्पैम होता है। वो करोगे तो भी आपके पेज पे फ्लैग बिहेवियर का इशू आ सकता है। हालांकि इस पेज पे, इस पेज के कंटेंट क्रिएटर ने नहीं किया है, मैं ओवरऑल बता रहा हूँ फ्लैग क्यों आता है।
अगर आपके फोटो में बहुत सारे लोगों ने लाइक किया है तो उन सारे लोगों को एक साथ पेज फॉलो करने के लिए इनविटेशन नहीं भेजना है। हर एक घंटे में दस इनवाइट करो, उससे ज़्यादा मत करो। करोगे एक साथ सौ लोगों को भेज दिया इनविटेशन पेज लाइक करने के, तो वो भी एक तरीके का स्पैम है, एंगेजमेंट बेट है, उसके वजह से भी फ्लैग बिहेवियर का इशू आ सकता। अब बहुत सारे लोग क्या करते हैं, फूड कैटेगरी में नाइफ दिखाते हैं, छुरी। अब पता नहीं इस भाई ने कोई कंटेंट पे चाकू छुरी ये सब दिखाया कि नहीं, वो सब दिखाना नहीं है क्योंकि वो वीपन्स होते हैं। हाँ, आप कह सकते हो कुकिंग में तो कट करने के लिए दिखाना है, नहीं दिखाना है, वो पार्ट एडिट में स्किप करना है क्योंकि वो वीपन्स कैटेगरी में आता है और Facebook का एआई रोबोट उतना इंटेलिजेंट नहीं है कि ये बिहेवियर को समझ पाए, इमोशन को समझ पाए। वो सिर्फ वीपन्स ही समझेगा। अगर नाइफ दिखाते हो, छुरी दिखाते हो, दा दिखाते हो तो वो सब नहीं दिखाना है, कुल्हाड़ी नहीं दिखाना है, वो सब दिखाओगे तो भी फ्लैग आ सकता और फूड कैटेगरी पेजों पे मोस्टली आता है। नॉन वेज कंटेंट क्रिएट करते हो, नॉन वेज फूड दिखाते हो, जैसे चिकन हो गया, मटन हो गया, फिश हो गया, तो उसको कट करते टाइम ब्लड, खून निकल रहा है वैसा नहीं दिखाना है, कट करते हुए नहीं दिखाना है, वो पार्ट को स्किप करना है। नहीं करोगे तो भी फ्लैग बिहेवियर का इशू आता है फूड कैटेगरी के पेजों पे। अब वेव, जब आप गैस जलाते हो तो ज़्यादा अगर आग दिखाओगे, फायर ज़्यादा निकल रहा है दिखाओगे, धुआं बहुत ज़्यादा निकल रहा है दिखाओगे, तो भी फ्लैग बिहेवियर का इशू आता है फूड कैटेगरी के पेजों पे। तो वो जगह पे एडिटिंग में स्किप करना है आप। ये सारे चीज़ों को ध्यान पे रखते काम करना है और ये सारे चीज़ें अगर पेज पे पड़े हुए हैं तो उसको धीरे धीरे डिलीट कर देना है, एक साथ नहीं, धीरे धीरे। अगर बल्क में वीडियो है तो बल्क में वीडियो को एक्सपायर करो। एक्सपायर यानी कि YouTube के भाषा में प्राइवेट, Facebook के भाषा में उसको एक्सपायर बोल, वो प्राइवेट हो जाएगा। फिर प्राइवेट से एक दो एक दो एक दो करके डिलीट करते जाना है, यानी कि एक्सपायर से डिलीट करते जाना। ऐसे करके आपको पेज को सुधार करना है ताकि ऐसे इश्यूज ना आए और आए तो चले। इस भाई को भी मैं कहूँगा जो मैंने अभी दिखाया है उन चीज़ों को ठीक करे। जैसे एंगेजमेंट बेट इस भाई के पेज पे अभी भी पड़ा हुआ है, सिक्स डेज एगो डाला गया है, तो उन भाई को वो सारे चीज़ों को एडिट करके रिमूव करना है, मगर एक साथ नहीं करना है। एक साथ मल्टीपल कंटेंट को जाके एडिट करोगे तो वो भी स्पैम है, तो धीरे धीरे करना है। अभी एक घंटा पहले एक कंटेंट का मैंने एडिट करके हटा दिया, फिर एक घंटा बाद एक कंटेंट का हटाऊंगा, फिर एक घंटा बाद दूसरे कंटेंट का हटाऊंगा। एक ही टाइम पे बैठ के हर कंटेंट का नहीं करूंगा। तो ये चीज़ें समझ के काम करना है, तभी ये इशू चला जाएगा। होप इस पेज से भी ये ऑटोमेटिकली चला जाएगा अगर इन चीज़ों को ठीक कर लिया जाएगा और रिपीटेडली फिर से ऐसा वायलेशन नहीं किया जाए। दोस्तों यहाँ पे जो सबसे मेन बात है ये वीडियो बनाने का वो है कि इतने दिनों तक monetisation policy violation जो आ रहा था, जो सबसे डेंजरस पॉलिसी वायलेशन में एक है, उस पे पेज रेड फ्लैग हो रहा था, मोनेटाइजेशन तो बंद हो ही रहा था, रिस्ट्रिक्ट हो ही रहा था, साथ में पेमेंट जो भी अर्न किया गया था वो भी रिलीज नहीं किया जा रहा था, उसको भी रोक दे रहा था Facebook. मगर अभी देखा जा रहा है न्यू पॉलिसी वायलेशन पे सेम वायलेशन दे रहा है मगर येलो करके दे रहा है। आपका येलो या रेड कौन सा आया है ज़रूर comment सेक्शन में comment करके बताना, ताकि एज ए कम्युनिटी हमें पता चले कि किसको अभी क्या आ रहा है। बाकी बहुत सारे लोगों को ऐसे रेड भी आ रहा है। ये देखो, ये पहले आया हुआ पॉलिसी वायलेशन है, अभी भी पेज रेड पे पड़ा हुआ है, रेस्ट्रिक्टेड है, सारे मोनेटाइजेशन टूल बंद है, अर्निंग भी नहीं हो रहा है और पेमेंट जितना भी अर्न हुआ है वो भी रिलीज नहीं हुआ है। अभी रिक्वेस्ट कर लो, कोई सुनने वाला नहीं है। अब मैं जो दिखा रहा हूँ यहाँ पे, ये केस पे रिक्वेस्ट अनदर रिव्यू भाई ने शायद कर दिया है, मगर ऐसे इशू आने रिक्वेस्ट अनदर रिव्यू करना सोल्यूशन नहीं है। Facebook को रिक्वेस्ट करने से Facebook आके आपके पेज को ठीक नहीं करे। आपको एज ए क्रिएटर Facebook ने कौन सा मिस्टेक क्यों दिया है वो समझ के जब आप चीज़ों को ठीक करोगे पेज पे, तब जाके Facebook आपके पेज को एक टाइम के बाद ऑटोमेटिकली ठीक करके दे। अभी इस भाई ने मिस्टेक किया है, दिखने के लिए मिल रहा है, और भाई ने खुद कहा है कि इस पेज पे एक वीडियो ऐसा डाला गया है जहाँ पे स्नेक, जीव जंतु आया हुआ, स्नेक दिखा हुआ था, स्नेक को कुछ कर रहा था, हमने सोचा वो वीडियो पे इशू हो सकता है तो हमने डिलीट कर दिया। तो वो ऐसा कंटेंट डालना ही नहीं है। पेज अगर फूड से रिलेटेड है, फूड रिव्यू का है, तो उस पर फूड रिव्यू वीडियो ही आएगा, उसमें जीव जंतु जानवर को खींचना नहीं है, लाना नहीं है, तो ऐसा भी मिस्टेक नहीं करना है। तो होप गाइज आज के इस पेज हेल्थ चेकअप से आप सभी को और पर्टिकुलरली इस पेज के ओनर को भी समझ में आ गया मिस्टेक क्या है, क्या करना है ताकि आगे चल के ये इशू सॉर्ट आउट हो जाए। एक गुड न्यूज़ ये है कि ये पेज अभी तक मोनेटाइज है, अभी तक अर्निंग हो रहा है और पेमेंट भी मिलेगा जब तक येलो रहेगा। अगर मल्टीपल वायलेशन होगा, पेज रेड कर देगा, monetisation policy violation रहेगा, तो ये इशू हटने में बहुत टाइम लग जाता है, सालों लग जाता है। बी केयरफुल और सोच समझ के काम करो। चैनल पे नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ऐसे वीडियो इस चैनल पे आए दिन आता रहता है। मिलता हूँ अगले वीडियो के साथ, तब तक आप लोग खुश रहो, आबाद रहो, और मैं आपको दोस्तों बाय।